दीन दुनी के मालिक, गुरता गद्दी पे सुशोभित अकाल पुरख खुदा वाहिगुरु जी के ਹਿਰਦਾ स्वरूप सतगुरु धन धन साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज, तीनों के पावन पवित्र चरणों में सुशोभित हुई समूह साध संगत जी, हजूर की अपार अपार बख्शिश के आप पात्र हो, जो साहिब के चरणों की हजूरी में बैठने का सौभाग्य मिला है। हजूर की वाणी का ये वचन है, मालिक की जो नज़र है उसकी नज़र के बिना, उसकी बख्शिश के बिना मालिक की संगत जो है वो नसीब नहीं होती। हजूर के ये वचनों को जब हम पढ़ते हैं, गाते हैं, कूड़ियार कूड़ियारी जाए रले, सचियार सिख बैठे सतगुर पास। बहुत लोग हैं जो सब कुछ जानते हुए भी अपने जीवन को बर्बाद कर रहे हैं, और जो मालिक के चरणों में आ गया, जिस ऊपर मालिक की नज़र हुई, वो ही मालिक के कृपा का पात्र बनता है। सो मालिक सभी ऊपर अपनी नज़र बनाए रखे। आओ आप संगत की आसीस और हजूर की कृपा से ये दीवान चल रहे हैं। आज के दिन का ये पहला और दूसरा आखिरी दीवान होगा शाम को। सो मालिक के चरणों में जुड़कर हम अरदास करें, हमारा जीवन, हमारे श्वास, हमारी जिंदगी मालिक के चरणों के अनुकूल बन जाए। सारी संगत प्यार सहित हजूर के चरणों में शीस झुकाते हुए उच्चारण करो, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।
पंचम पातशाह शहीदों के सिरताज सतगुरु धन धन गुरु अर्जुन देव जी महाराज, उन्हों की मुबारक रसना से जो वचन उच्चारण किया हुआ है सारंग राग का, सत्कार योग भाई साहिब गायन कर रहे थे, आयो सुनन पढ़न कौ बाणी, नाम विसार लगह अन लालच बिरथा जन्म प्राणी। इस शब्द में महाराज ने हमारे जीवन का, जिंदगी का जो मनोरथ है, जो हमारा एम है, एक एम है संसार की ओर, जिसमें हमारी विद्या है, जिसमें हम कुछ ना कुछ पढ़कर, कुछ सीख कर अपनी जिंदगी का बसर करते हैं। एक जीवन धर्म की ओर है, जिसका मनोरथ हजूर ने बताया है। इस बात को आज समझने का हम यत्न करेंगे। एक बात ध्यान में रखना कि दुनिया में बहुत लोग हैं जो सिर्फ इसलिए जीते हैं, eat drink and be merry, खाओ पियो तो ऐश करो, बस यही जिंदगी है। हजूर कहते हैं जीवन ये नहीं है। जे ऐसा जीवन होता फिर तो पशुओं में और इंसान में कोई फर्क नहीं है। इंसान भी खाता है, पशु भी खाता है, इंसान के भी बच्चे हैं, पशुओं के भी बच्चे हैं, हमारा भी घर है, उनके भी घर हैं, जैसे भी मिले। इंसान परिश्रम करते, मेहनत करते हुए धन कमाता है। पशु है, सूखा घास खाकर दूध देते हैं। हम भी सोते हैं, वो भी सोते हैं, हम भी भोगते हैं, वो भी भोगते हैं। जे ऐसी जिंदगी हो फिर तो पशु और हमारे में कोई फर्क नहीं है। है दुनिया में ऐसा बहुत लोग हैं ऐसे। ऐसा मत कीजिए, बेनती है। हमारी वंदना, हमारा झुकना सिर्फ गुरु के आगे हो। इस बेनती को स्वीकार करें। सारी संगता को सतनाम श्री वाहेगुरु। सो आपके चरणों में ये बेनती कर रहा हूं, जीवन का मनोरथ क्या है?
हजूर कहते हैं, करतूत पशु की मानस जात, लोक पचारा करे दिन रात। सतगुरु गुरु नानक साहिब नू बादशाह मिला, बादशाह बाबर। उसने एक बोल, जहां इतिहास कहता है कि उसने शराब का प्याला गुरु नानक साहब को भेंट किया। हजूर, आप धर्म की बातें जरूर करते हो, लेकिन कभी इस नशे का सेवन करके देखो। हजूर कहते हैं क्या होगा? उसने एक बोल फारसी में कहा, रूज़े नौ बहारों में दिल रुबा खुश अस्त, बाबर बाएश कोश के आलम दोबारा नेस्त। अर्थ है इसके, अपने दिल को, अपनी भावनाओं को इस दुनिया में रहकर खुश रखना चाहिए। रूज़े नौ बहारों में दिल रुबा खुश अस्त, बाबर बाएश कोश, ए बाबर ऐश कर, कि आलम दोबारा नेस्त, दुनिया में बार बार नहीं आएंगे। ये बाबर का सिद्धांत है। हजूर कहने लगे, ये बात बहुत अच्छी लगी कि रूज़े नौ बहारों में दिल रुबा खुश अस्त, अपनी भावनाओं को, अपने दिल को, अपने मन को इस संसार में रहकर खुश रखना चाहिए, लेकिन बाबर बा ऐश कोश नहीं, बाबर बाहोश गोश के आलम दोबारा नेस्त। होश कर, अपने आप को जगा, सोना, अपने आप को धर्म की ओर तोड़ कि बार बार ये जीवन है जो है ये नहीं मिलेगा, सिर्फ एक बार मिला है, बार बार ये जीवन नहीं प्राप्त होगा। सो मनोरथ हजूर कहते हैं मालिक के चरणों में जुड़ जाना, उसकी बानी को पढ़ना और सुनना हमारी जिंदगी का सबसे बड़ा मनोरथ है। आज चार को बात हम इसी प्रयोजन की सामने रखेंगे और कोशिश करिएगा कि ये बातें हमारे जिहन में बस जाए। पहला है खाना, दूसरा है टिकाना, तीसरा है गाना, चौथा है पाना पहनना। खाना, बाना, पाना और टिकाना, किसी भी रूप से ले लीजिए। इसी बात की ये कहानी है जो सतगुरु हमारी झोली में डाल रहे हैं। आयो सुनन पढ़न को बानी। सबसे पहली बात, हमारे शरीर में जितने मालिक ने इंद्रिय दिए हैं ना, इंद्रिय बोलते हैं, दो धर्म की दुनिया में बातें हैं, ज्ञान इंद्रा और कर्म इंद्रा। ज्ञान वो जिससे बाहरली चीजों का भय हो, ज्ञान हो, जैसे हमारी स्किन है, ठंडक और गर्मी को महसूस करती है, ये ज्ञान इंद्रा है। आंखें हैं, हमारी जुबान है, इसको ज्ञान इंद्रिय भी बोलते हैं और कर्म इंद्रिय भी बोलते हैं। कर्म इंद्रा जिससे कर्म किया जाए, हाथ, पांव, जो हमारे कान है, नासका है, आंखें हैं, इसको कर्म इंद्रिय बोलते हैं। कभी ध्यान दिए तो हजूर ने जो कर्म इंद्रिय दिए, दो दो दिए हैं। कर्म इंद्रिय दो हैं लेकिन काम एक करते हैं। आंखें दो हैं, कर्म एक है देखना। ऐसे नहीं हुआ कि कोई दाएं भी देखे और बाएं भी देखे, ऐसा नहीं हो सकता। एक टाइम एक और देखा जा सकता है, है दो लेकिन काम एक है। कान दो हैं, ऐसा नहीं इधर कीर्तन हो इधर कथा हो, दोनों इकट्ठे सुने जाए, नहीं हो सकता। पाएं पांव हमारे दो हैं, हाथ दो हैं, इंद्रिय दो दो काम एक एक करते हैं, लेकिन एक इंद्रा ऐसा है, एक है काम दो करता है। वो कौन सा है? जुबान, हमारी रसना खाती भी है और भोगती भी है, भाव बोलती भी है और खाती भी है। सबसे बड़ी पीड़ा यहां से शुरू होती है। बहुत कम उम्र में, छोटी उम्र में बच्चा खाना भी सीखता है, बोलना भी सीखता है, लेकिन उम्र बीत जाती है, खाना भी नहीं आता और बोलना भी नहीं आता। आज हजूर कह रहे हैं सबसे पहले तुमको खाना आ जाए। जो खाना है उसकी बड़ी बड़ी व्याख्या है इस धर्म में।
जैसा अन्न होगा वैसा हमारा मन होगा। सबसे पहले कोशिश ये बने जो हम खा रहे हैं वो हमारी सच्ची किरत का हो। आज जब हम ये बात करते हैं ना कि जो बूढ़े मापे हैं, बुजुर्ग हैं, वो तो धर्म की बात करते हैं, जो हमारा यंग है, नौजवान है, बच्चे हैं, वो धर्म की ओर कम चल रहे हैं। ठीक है, जो वक्त है, मीडिया है, उसका प्रभाव बच्चे कबूलते हैं, लेकिन सबसे बड़ा प्रभाव यो है वो है हमारी कमाई का, हमारी किरत का। किरत अच्छी नहीं होगी, बीज जैसा बोएंगे वैसा ही खिलेगा। मुझे एक बोल याद आया, मैं कहता चलूं। मैंने लंबा समा लुधियाना गुरुद्वारा दूख निवारण साहिब कथा की सेवा की। एक दिन ऐसा हुआ कि किसी का नौजवान बेटा बाईस तेईस साल की उम्र में गुजर गया। इकलौता बेटा था। जिस दिन मातम पुरुषी हुई, कथा हुई, कीर्तन हुआ, स्वाभाविक कथा में बोल ये कहे गए कि ये हमारा कर्म है, कर्म साथ साथ चलता है। और ये भी बात कहता चलूं, कर्म इतना बड़ा है, जब बहुत बारीकी से इस बात को पढ़ना हो तो एक यूनान का संत हुआ है, फिलासफर है, खलील जिब्रान। वो जब कर्म की बात करता है वो ऐसा भी कहता है कि कोई इंसान नशा करता हो, दो तीन साल उसने नशा किया, उसकी संगत से कोई और नशा करने लगा। जो पहला था उसने नशा बंद कर दिया, धर्म की ओर चल पड़ा। पर यो वो ये मत समझे कि मेरा कर्म जो है वो खत्म हो गया। नहीं, जो हमारी ओर देखकर लगा है वो कर्म हमारे साथ चलता जाएगा। जो उसकी संगत में लगा वो परसेंटेज हमारे तक चलती आएगी। कर्म इतनी जल्दी नहीं मिट जाता। खैर, जो बात करने लगा हूं, जब कर्म की बात हुई, समाप्ति हो गई, उस बच्चे का बाप मिला, कहने लगा बाकी बातें सभी ठीक है, लेकिन कुछ बातें आपकी ऐसी है जिससे मैं सहमत नहीं हूं।
हमने हाथ जोड़े, कोई बात नहीं, कोई भूल होगी होगी। कहने लगा नहीं, बात भूल की नहीं है, मेरा कर्म ऐसा है ही नहीं कि मुझको ऐसी बड़ी सजा मिले। एक पुत्र, वो भी नौजवान, हमारा इकलौता सहारा अचानक इस दुनिया से रुखसत हो जाए। बैठे बैठे मन में बात आई, आप काम क्या करते हो? कहने लगा मेरा बहुत बड़ा मेडिकल स्टोर है, बहुत बड़ा, वहां पे बड़े बड़े यहां से थोक का काम चलता है। कहने लगा मेरा मेडिकल स्टोर है, एक बात पूछी, सच बताओ, मेडिकल स्टोर से सिर्फ दवाइयां ही बेचते हो, मेडिसिन ही बेचते हो, कुछ और भी? आंखें भर आई, कहने लगा नहीं, आपकी बात जो है सत्य है, मैं अकेली मेडिसिन ही नहीं, मैं बहुत नशे की मेडिसिन भी बेचता हूं। वो नशा कितने लोगों की जान ले गया, किन बच्चियों की, माताओं की, बहनों की जो आहें हैं, दर्द है, वो उस तक जरूर पहुंचेगा जो हम कर्म करते हैं। सो बेनती ये करना चाहता हूं, कर्म करने लगे जरूर सोचो। हजूर कहते हैं जो खाना है ऐसा खाओ जिस खाने से मन धर्म की ओर जुड़े, मन धर्म से टूटे ना। बाबा होर खाना खुशी खुआर, जित खादे तन पीड़िए मन में चले विकार। वो खाना कभी नहीं जिस खाने से आपकी खुशी खुआर हो जाए, घर में झगड़ा हो जाए, सभी आपसे दुखी हो जाए, ऐसे खाने का क्या करना है। दूसरा है गाना। हमारी जबान बोलती है, सत्य में किसी को गाना आ जाए। धर्म कहता है बहुत लोग हैं जो गाते गाते मालिक के चरणों में प्रवान हो गए, सिर्फ गाना आ गया और गाया ऐसा, गाते गाते कोई उसके चरणों में पहुंचा है। मैं छोटा सा बोल इतिहास का कहूं, फिर इसी बात पर आएंगे। जो संगीत के प्रेमी हैं आपसे, आप में से, उन्होंने तानसेन का नाम जरूर सुना होगा।
तानसेन जब गाता, राग गाता, इतिहास के बोल हैं, मेघ राग गाता तो वर्षा होती, दीपक राग गाता तो बहुत गर्मी हो जाती। वो सीखा था उस्तादों से। एक दिन बादशाह अकबर अकबर के दरबार में उसने मेघ राग गाया। कुछ समय बाद बारिश हुई। अकबर अपने सिंहासन से खड़ा होकर उठकर उसे आशीर्वाद देता है। मेघ राग गाता है तो बुझे हुए दीपक जलते हैं। क्षमा करना, दीपक राग गाता है तो दीपक जलते हैं। एक दिन अकबर के मन में बात आई, तानसेन आप में इतनी कृपा है, जो आपका उस्ताद होगा, गुरु होगा, उसमें कैसी बात होगी? तानसेन कहने लगा, हमारे गुरु का नाम है बैजू बावरा, और बादशाह ये सत्य है, हमारे गुरु जैसा दुनिया में और कोई संगीतकार नहीं। कारण ये नहीं कि उसको अच्छा गाना आता है, कारण ये है हम पैसों के लिए गाते हैं, धन के लिए गाते हैं, संसार के लिए गाते हैं। हमारा गुरु ना संसार के लिए गाता है, ना धन के लिए गाता है, ना रोजी के लिए गाता है, वो गाता है निरंकार के लिए गाता है, बस। अकबर कहता है जो चाहे जो मांगे मैं उसके चरणों में अर्पण कर दूंगा, एक बार मैं आपके उस्ताद को सुनना चाहता हूं। कहने लगे ये नहीं हो सकता। उसके मन में लालच ही नहीं। जो सच्चा धर्मी है, याद रखे, वो लालच के रास्ते पर नहीं चलता। तो क्षमा करना, जो लालच के रास्ते पर चलता है वो धर्मी नहीं हो सकता। लेकिन अकबर बादशाह को मन जो था अपने जीवन में जिद बन गई कि उसको सुनना है, कैसे भी हो। तानसेन ने एक रास्ता निकाला, कहने लगा एक रास्ता है, आप सामने बैठकर नहीं उसको सुन सकते। कैसे सुने? कहने लगे बाहर जंगल में जो झोपड़ी है वहां पर रहते हैं, आपको किसी और लुक छिप कर बैठना होगा। तानसेन अपने गुरु के पास गए, जो वीणा जो सरंगी जिस पे वो गाते थे, तंती साज आगे किया, उस्ताद जी मैं ये राग कभी कभी भूल जाता हूं, आपको सुनाता हूं, देखिए मैं सही गा रहा हूं।
तानसेन ने जानबूझकर गलती करी। उस्ताद जी समझाते हैं, बेटा ऐसे नहीं ऐसे गाओ। वो फिर सुर लगाता है। तानसेन फिर भूल करता है। तीसरी बार उस्ताद आप पकड़ते हैं साज को, कहने लगे ये ऐसे नहीं ऐसे गाया जाता है। जब उन्होंने गाया, बैजू बावरा ने गाया, तो अकबर की आंखें ऐसे मूंदी गई, अकाल पुरख अल्लाह के चरणों में ध्यान जुड़ गया। इसको कहते हैं गाना आ जाए। ध्यान दीजिए, भाई मर्दाना के शिष्य थे बैजू बावरा, भाई मर्दाना जी के शिष्य थे। पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला की छपी हुई किताब है डॉक्टर सुरिंदर कौर की, जीवन भाई मर्दाना जी। उन्हों का पिछोकड़ इस्लाम के बानी हजरत मोहम्मद साहिब से जा जुड़ता है। खैर, आज से अरदास करिए मालिक के चरणों में खाना आ जाए, दूसरा गाना आ जाए। आवो हो सिख सतगुरु के प्यारे हो, गावो सच्ची बाणी। ये गाने के लिए है। एक बात और करता चलूं, गाते गाते जो कहते हैं ना भीग जाना, कोई भीग के गाता है। भीग के गाने के दो कारण हैं। एक, अपना आप गुरु के आगे निशावर कर देना, भेंट कर देना, और एक जो गा रहे हैं उसकी समझ आ जानी कि कहा क्या जा रहा है। कई बार हम गाते जरूर हैं, लेकिन ये नहीं पता लग रहा कि इसमें मैसेज क्या है। ये भी बात कहता चलूं, किसी गरीब परिवार का एक बच्चा विदेश में पहुंचा, बहुत मेहनत की, सिर्फ समझने के लिए बात है, बहुत मेहनत की और एक लेटर, चिट्ठी परिवार को लिखी, सभी की राजी खुशी, सभी की सुख शांत लिखकर लास्ट में एक बोल लिखा कि मैं एक वेस्टर्न यूनियन का नंबर भेज रहा हूं, वेस्टर्न यूनियन का नंबर देकर आप इतने पैसे प्राप्त करना और अपनी गरीबी दूर हो जाएगी। चिट्ठी आई विदेश से देश, बहुत खुश हुए सभी लोग।
कि हमारे बच्चे की चिट्ठी आई है। कोई उसको मस्तक से ला रहा है, कोई चूम रहा है, कोई दिल से लगा रहा है, कोई बहुत प्यार से उसको साम संभाल कर रहा है। दो चार उसके अक्षर पढ़ते हैं कि मैं यहां पर बहुत खुश हूं, आपकी खुशी परमात्मा से चाहता हूं, आगे कुछ पढ़ ही नहीं रहे। चिट्ठी एक आती है, दूसरे महीने आती है, तीसरे महीने आती है। हर चिट्ठी में वो ये बोल लिखता है कि मैं एक वेस्टर्न यूनियन का नंबर भेज रहा हूं, उस तक कोई पहुंचता ही नहीं। चिट्ठी हर जो आ रही है उसको संभाल कर रख रहे हैं। दो तीन साल बाद वो बच्चा विदेश से देश आया और घर की ओर जाता हुआ सोचता है, गरीबी बहुत दूर चली गई होगी, कच्चे घर थे अच्छे बन गए होंगे, पक्के बन गए होंगे, बहुत सुंदर मकान होगा, बहुत सुंदर वस्त्र होंगे। जब पहुंचा बहुत हैरान हुआ, जैसे छोड़कर गया था हालत उससे।
भी मैं बहुत खुश हूँ, ठीक हूँ, आपकी खुशी भगवान से चाहता हूँ, तो बस और क्या पढ़ना था। कहने लगा मेरे पास बैठकर सभी चिट्ठी को फिर पढ़े। जब सारी चिट्ठी पढ़ी, हर एक चिट्ठी में वो नंबर ऐड हुआ हुआ है, हर चिट्ठी में आ रहा है इतने पैसे भेजे हैं, ये वेस्टर्न यूनियन का नंबर है, वहां तक कोई पहुंचा नहीं। कहानीकार नीचे ये बात लिखता है कि ये हालत हमारी सभी की है। कैसे? ये जो चिट्ठी है ना, गुरु ग्रंथ साहिब चिट्ठी है, है चिट्ठी खुदा की। हम माथा जरूर टेकते हैं, सत्कार है, परिक्रमा करते हैं, चौर साहिब करते हैं, रुमाला साहिब चढ़ाते हैं, फूल चढ़ाते हैं, भेंट करते हैं, चंदोवा साहिब भेंट किया, बहुत गुरुद्वारा अच्छा बना दिया। पर भूल कहां पर हुई? जो हमें मैसेज दिया वो हमने पढ़ा ही नहीं। लेकिन गुरु साहिब कह रहे हैं आयो सुनन पढ़न को बाणी। ये मैसेज जो तुम्हें दिया है, ये मैसेज पढ़ने के लिए दिया है, सुनने के लिए दिया है। लेकिन हम फिसल गए। एक बात कहूं, सत्कार योग माता जी बैठे हैं, रसविंदर कौर जी, राजकोट से भी संगत आई है, इस स्थान के मुख्य सेवादार सेक्रेटरी साहब सभी बैठे हैं। पहले तो ये बेनती करूं, अरदास करना ये समागम सालाना समागम बन जाए, हर साल। इस घर में पहनने की बहुत बड़ी बात आएगी। पहना इसलिए जाता है जो हमारा नंगेज है वो कवर हो जाए, पहनने का बस इतना मतलब है। लेकिन ऐसा कभी ना पहने जिस पहनने में हमारी और दूसरे की जिंदगी विकारों में चली जाए। हजूर कहते हैं बाबा होर पहनन खुशी खुआर, जित पैधे तन पीड़िए मन में चले बेकार। पहनना आ जाए तो आखिरी बोल है टिकाना। हम सभी का, सभी दुनिया का एक ही टिकाना। एक बात बोलूं, रविंद्रनाथ टैगोर का नाम सुना होगा आप सभी ने।
उसने जो आज भी सरकारी स्कूलों में गणतंत्र दिवस या हम जनगण मन बोलते हैं ना, हमारा राष्ट्रीय गान है, ये रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था। जिस दिन उसने राष्ट्रीय गान लिखा तो किसी ने उसको बोला, लोग वैसे उनको गुरुदेव बोलते थे, गुरुदेव राष्ट्र का गान तो आपने लिख दिया, मुबारक है, हम चाहते हैं आप अंतरराष्ट्रीय एक गान लिखें, सभी दुनिया का, पूरी दुनिया का, वर्ल्ड का एक गान आप लिखो। रांची की ये बात है, रामपुर रांची। उन्होंने स्टेज पर एक बोल कहा, ये सत्य है कि मैं सिर्फ राष्ट्र का गान लिख, लिखा है, इसके भी मैं योग्य नहीं हूं, पर मेरी ये भावना है कि राष्ट्रगान बन जाए। जो लोग मुझे कहते हैं कि अंतरराष्ट्रीय गान लिखो, असल में अंतरराष्ट्रीय गान आज से कई सौ वर्ष पहले ही लिखा गया है। सभी हैरान हुए कि अंतरराष्ट्रीय गान कौन सा है। कहने लगे वो गान दुनिया के मालिक गुरु नानक साहिब लिख गए। वो गान क्या है? कहने लगे जब एक दिन ऐसा आएगा, कितने भी धर्मों के लोग हों, जब वो एक केंद्र बिंदु पे इकट्ठे होंगे तो सभी की रचना पे एक ही बोल होगा, सब में जोत जोत है सोए, तिस दे चानन सब में चानन होए, गुर साखी जोत प्रगट होए। ये अंतरराष्ट्रीय गान है। जोत तो सभी में एक जैसी है। खत्री ब्राह्मण शूद वैश्य उपदेश चौह वर्णा को सांझा। छोटी सी बात और कहता चलूं, मेरा ख्याल है आपके नजदीक मंदिर भी होंगे, मस्जिद भी होंगे, लेकिन आज तक आपने ऐसा नहीं सुना कि कभी किसी मंदिर से ये आवाज सुनी हो अल्लाहू अकबर। मंदिर में ये आवाज तो नहीं है ना। मंदिर में कभी पांच वक्त की नमाज का जिक्र नहीं होगा। मंदिर में हजरत मोहम्मद साहिब का कभी जिक्र नहीं होगा। मंदिर में बात चलेगी अपने धर्म की, मुबारक है।
ऐसे ही मस्जिद में है। मस्जिद में अल्लाह अकबर तो है, पांच वक्त की नमाज की बात है, लेकिन मंदिर में कभी किसी ने श्री कृष्ण की बात नहीं की होगी। श्री राम की आवाज, उसका बोल नहीं सुना होगा किसी ने। किसी ने गोवर्धन मुरारी ये लफ्ज नहीं गाए होंगे। लेकिन जब हम यहां पे आते हैं, यहां पे राम की बात भी है, कृष्ण अक्षर की बात भी आएगी, अल्लाह की बात भी आएगी, पर बात उस एक की होगी। कैसा वचन है ना। जब बाबा फरीद जी के श्लोक हम गाते हैं तो हजूर कहते हैं, बेनिवाजा कुत्तिया ए ना भली रीत, कब ही चल ना आया पंजे वक्त मसीत। याद रखें, सिख पांच वक्त की नमाज तो अदा तो नहीं करता, सिख मसीत में तो नहीं जाता, लेकिन आवाज तो यहां से आ रही है। ये क्या बन गया? ये सभी का ठिकाना है, सभी धर्मों की सांझी बात है। और दुनिया में एक ही ग्रंथ है, याद रखें, जिसको सिर पर रख के जाया जाता है। पाक के कुरान मजीद काजी साहब हाथ में पकड़ कर ले जाते हैं, श्रीमद् भागवत गीता हाथ में पकड़ कर ले जाते हैं। लेकिन यहां पे ऐसा नहीं है। यहां पे तभी सभी सतगुरु गुरु नानक साहिब का सत्कार करते हुए कहते हैं, ज्ञान ध्यान किश कर्म न जाना सार न जाना तेरी, सब ते वड्डा सतगुरु नानक, जिन कल राखी मेरी, आयो सुनन पढ़न को बाणी। हमारा ये फर्ज बन जाए, जिंदगी का मुख्य कर्म बन जाए, अपने घरों में बानी का प्रकाश जरूर करो, जरूर बानी पढ़ो। और अगले वचन में हजूर कहते हैं, नाम विसार, जिंदगी से नाम भूल गया। याद रखे, एक होता है रास्ता, एक को कहते हैं मंजिल। कोई इंसान रास्ता भूल जाए ना तो कोई गुनाह नहीं है।
मैंने पंजाब जाना हो बाय रोड, रास्ता भूल जाऊं तो किसी से भी पूछ लूंगा, चलो आज तो नेविगेशन है। हम अपनी मंजिल का नाम पाते हैं तो वो रास्ता बता देता है। भूल जाऊं रास्ता तो इलाज है, पूछ लूंगा किसी से भी, बहुत बताने वाले हैं कि तुम्हारी मंजिल की ओर ये रास्ता जाता है। लेकिन याद रखो, कोई रास्ता भूल जाए तो कोई बात नहीं, जब कोई मंजिल भूल जाए तो क्या होगा? क्या कहेंगे किसी को हमने कहाँ जाना है? हमारी जीवन की पीड़ा यही है, दुख हमारी जिंदगी में तभी आता है जब हम मंजिल भूलते हैं। मंजिल हमारी क्या है? गुरु का नाम, परमेश्वर का नाम। सभी आपको सतनाम श्री वाहे, ये ना जिंदगी में कभी भूले। नाम विसार लगे अन लालच। कभी कभी ना धर्मों में ये बात भी चलती है कि जो धार्मिक लोग हैं, कीर्तनीय हैं, प्रचारक हैं, ये तो कहते हैं माया मोह माया इसको छोड़ दो, लेकिन आप तो माया लेते हैं। बहुत लोग ऐसी बात करते हैं। गुरु ग्रंथ साहिब में ऐसा कहीं नहीं लिखा कि सिख या कोई और धन ना कमाए, कहीं नहीं लिखा। धन से ही सब कुछ चलेगा। ये साउंड चल रहा है, धन से चल रहा है, पैसे दिए है ना तभी चलेगा। जो लाइट है, जो ये स्थान है, धन से बिना कहां चलेगा? ये बना ही धन से है। धन कमाने के लिए गुरु ने कहीं नहीं लिखा कि धन ना कमाओ, लेकिन ये जरूर लिखा है जो धन की पकड़ है उसको छोड़ना पड़ेगा। ये बात है। धन कमाओ आए, खर्च हो चला जाए, आए चाहे कोई बात नहीं, जिंदगी चलती रहे। पानी चलता रहे तो उसमें बदबू नहीं आती, लेकिन रुक जाए तो क्या होता है? बदबू भी आती है, कीड़े भी पड़ जाते हैं। संसार का पदार्थ ऐसा है, आए और चला जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन जब पकड़ बनती है तब मालिक का नाम भूल ही जाता है। ये सच्ची बात है। हजूर कहते हैं हुआ ये, मंजिल भूल गया, नाम भूल गया और लालच में पड़ गया। नाम विसार लगे हैं अन लालच, तो हुआ क्या? बिरथा जन्म पराणी। जो ये जिंदगी है, जीवन है, ये व्यर्थ चला गया। जैसे आया था वैसे तो जाना ही था, लेकिन जाने लगा, बहुत भार लेकर चला। एक वचन कहकर समाप्ति कर दूं। जिस दिन मालिक गुरु नानक साहिब सज्जन से मिले ना, जो सज्जन ठग था, उसको मिले तो महाराज ने शब्द तो उचारा, लेकिन एक उदाहरण बहुत प्यारी बख्शी। कहने लगे, सज्जन एक बात बताओ, कोई इंसान आंखों से अंधा हो, उसके सर पर बहुत वजन रख दे, भार उसके सर पे रख दो, ते उसको पकड़कर जो पहाड़ी रास्ता हो, बड़े बड़े गड्ढे हों, पहाड़ी रास्ते में छोटी छोटी पगडंडियां होती हैं, उसको तोड़ दो, क्या वो मंजिल पे पहुंचेगा? कहने लगा, नहीं महाराज, जो है ही अंधा, एक रास्ता पहाड़ी बन जाए, तीसरा उसके सर पर बोझ रख दिया जाए, मंजिल कैसे मिलेगी? हजूर कहने लगे, तुम बताओ तुम्हें मंजिल कैसे मिलेगी? आंखों में अंधापन है, पर्दा है, सच तुम्हें दिख नहीं रहा, तुम लोगों की हत्या करके धन का बोझ, पापों का बोझ अपने ऊपर डाल रहे हो। जो संसार की ओर से, निरंकार की ओर से रास्ता जाता है ना, वो बहुत सूक्ष्म है, वहां पे अहंकार नहीं जाएगा। ऐसे समझ लो, जो हमारे रिश्ते हैं, भावनाओं के रिश्ते हैं, मां बाप के रिश्ते हैं, ये रिश्ते तभी चलते हैं जब हमारी जिंदगी में अहंकार ना हो। जिस दिन ईगो आती है, क्या ईगो से कोई रिश्ता चलता है? जब संसार का रिश्ता नहीं ईगो से चलता तो मालिक के दर का कैसा चलेगा? अपने जीवन से बोझ बहुत हल्का करना पड़ेगा। हजूर कहते हैं, कबीर मुक्त द्वारा संकुरा राई दसें पाए, मन तो मैगल होए रहा निकसै क्यों कह जाए। राई का बहुत छोटा सा दाना होता है। हजूर कहते हैं मालिक के दर का जो दरवाजा है ना, राई का दाना उसका एक बटा दस, दसवां भाग इतना सा है, वो तो माइक्रोस्कोप के बिना दिसेगा भी नहीं।
उसके, उसकी ओर से हम चलेंगे, वो हमें पार करके फिर जाना पड़ेगा, तभी मालिक का मिलाप होगा। भाव ये है कि जो हमारे जीवन में लालच है, ईगो है, गलत भावनाएं हैं, विकारी वासनाएं भावनाएं हैं, उसको छोड़ना है और उसको छोड़ा तभी जाएगा जब हम बानी की ओर चलते हैं। आयो सुनन पढ़न को बानी, नाम विसार लगे अन लालच बिरथा जन्म पराणी। मालिक कृपा करे, गुरु की संगत करने का सौभाग्य मिला है। जो भी हम वचन गुरु के चरणों में बैठकर पढ़ते हैं, सुनते हैं, अरदास करना, ये हमारे जीवन में भी बस जाए, गुरु की कृपा हो जाएगी। और ये बोल कहते हुए, प्रवचन करते हुए, बानी की बातें, इतिहास की बातें सुनाते हुए बहुत भूल होती है। आप और गुरु क्षमा करने वाले हैं, क्षमा करना। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।
ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਹਾਲ।